नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं Abhishek Chakraborty, आप सभी का फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, क्लास ट्वेल्व के आर्ट्स, कॉमर्स और साइंस स्टूडेंट्स के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि आप सभी का जो है फाइनली फॉर्म फिलअप का डेट आ चुका है। जी हां दोस्तों, मैंने ऑलरेडी कहा था कि जैसे आपका एग्जाम का रूटीन जारी होगा, आपका फॉर्म फिलअप का डेट भी आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ ऑफिशियली जो है जारी किया गया है जैक की तरफ से। क्या लिखा गया यहाँ पे, एक एक चीज को बारीकी से समझते चलिएगा। वार्षिक इंटरमीडिएट परीक्षा 2024 के लिए परीक्षा का आवेदन प्रपत्र जमा करने संबंध में आवश्यक सूचना। जी हां दोस्तों, क्लास ट्वेल्व का जो है यहाँ पे आप देख रहे हैं फॉर्म फिलअप का डेट निकल चुका है। क्या लिखा गया है दोस्तों, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि क्लास ट्वेल्व का आर्ट्स, कॉमर्स और साइंस तीनों स्ट्रीम का तैयारी इस चैनल के माध्यम से कराया जाएगा। आप लोगों को जिस सब्जेक्ट में दिक्कत होती है नीचे कमेंट करके बताइएगा। इस चैनल से तैयारी करके प्रीवियस जो स्टूडेंट्स थे उन्होंने 90 प्लस स्कोर किया हुआ था। आप लोग जो है अपने दोस्तों से जाकर पूछ सकते हैं। तो अगर आप लोग भी तैयारी करना चाहते हैं वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, इस चैनल के साथ जुड़ जाए और साथ में मिलकर तैयारी करें। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे क्या लिखा गया है, एतद द्वारा वार्षिक इंटरमीडिएट परीक्षा 2024 में सम्मिलित होने वाले सभी छात्र छात्राओं, अभिभावकों, विद्यालय प्रधानों को सूचित किया जाता है कि इंटरमीडिएट की परीक्षा के लिए परीक्षा आवेदन यानी आपका फॉर्म फिलअप, ठीक है, प्रपत्र परिषद वेबसाइट जो है, ये जो है आपका वेबसाइट है, इसी वेबसाइट के माध्यम से आप लोगों का फॉर्म भरा जाएगा, ठीक है, के माध्यम से ऑनलाइन भरा जाएगा, ठीक है, यानी आप लोग को स्कूल कॉलेज में आप लोगों को फॉर्म दिया जाएगा ऑफलाइन माध्यम से, उसको आपको फिल करना है सही से, ठीक है, ताकि स्कूल कॉलेज वाले जो है अपने वेबसाइट में जाके वो क्या कर सकते हैं, आपके डिटेल को सही से ही भर सके, ठीक है। इसलिए दो से तीन बार चेक कीजिएगा, वरना बहुत सारे स्टूडेंट जो है फॉर्म फिलअप में गड़बड़ करते हैं, उसके बाद जैक ऑफिस का चक्कर लगाते रहते हैं। इसलिए ऐसा गड़बड़ी नहीं करना है, आराम से एक एक चीज को बारीकी से देखकर भरना है आप लोगों को, ठीक है। क्या देख सकते हैं, सभी प्रकार के छात्र जो भी स्टूडेंट्स हैं वो इस फॉर्म को भर सकते हैं, चाहे वो नियमित हो, रेगुलर हो, स्वतंत्र हो, पूर्ववर्ती छात्र हो, ठीक है, या समानुकृत परीक्षा के लिए आवेदन प्रपत्र भरने के लिए जो है आपका दिया गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका डेट क्या दिया गया, विलंब शुल्क रहित, यानी अगर आप फाइन बिना दिए हुए भरना चाहते हैं तो आप फटाफट से जो है 28 नवंबर से लेकर तेरह दिस-, बारह दिसंबर तक फॉर्म को भर दें। जी हाँ दोस्तों, देख सकते हैं दे भी दिया गया डेट यहाँ पे। और आप लोग का फी जमा करने का जो चालान है, जमा करने का डेट दिया गया है 14 दिसंबर तक आप अपना फी को भी भर सकते हैं, ठीक है। देखिए बहुत सारे बच्चों का फॉर्म फिलअप के बारे में डेट पता नहीं होता तो उन लोगों को लास्ट लास्ट में पता चलता, तो उन लोगों को फाइन के साथ फॉर्म भरने का भी डेट दिया गया तेरह दिसंबर से लेकर बीस दिसंबर तक, और चालान का समय दिया गया बारह बाईस दिसंबर तक, ठीक है। तो दोस्तों फाइन के साथ क्यों भरना, आप लोग अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें ताकि उनको फाइन ना लगे। और तय समय रहते हुए सभी बच्चे जो है फॉर्म को आपका 28 नवंबर से लेकर 12 नवंबर तक में, 28 नवंबर से लेकर आपका 12 दिसंबर तक में फॉर्म को भर दे, ठीक है। तो यही डेट तक आप फॉर्म भर दीजिएगा। अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि फालतू का फाइन नहीं देना पड़े किसी को भी, ठीक है। इसी डेट में आप अपना स्कूल कॉलेज जाकर फॉर्म को जरूर भर दें। आगे देख सकते हैं क्या लिखा गया, प्लस ट्वेल्व विद्यालय महाविद्यालयों में उपलब्ध कराई गई यूजर आईडी पासवर्ड जो है स्कूल कॉलेज के पास होता है, वो अपना आपका जो फॉर्म देंगे स्कूल कॉलेज से वो आप लेके उसको भर सकते हैं, ठीक है। वेबसाइट पर अपलोड की गई शर्तों के अनुसार उसको फॉर्म को भरना है। उसके साथ ही देख सकते हैं आगे क्या दिया गया है, महाविद्यालय प्रधान निर्देश को, प्रधान को निर्देश दिया जाता है कि प्रपत्र को छात्र छात्राओं को उपलब्ध कराते समय हुए जो है भरने के लिए आवेदन प्राप्त कर लिया जाए और ताकि वो सही समय जो है फॉर्म को भर सके, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं लिख भी दिया कि, कि समय को बचत हो सके और बच्चे सही से अपने घर जाकर अच्छे से भर ले और उसके बाद जमा करें ताकि आप लोग का भी कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। आगे देखिए क्या लिखा है आगे कि शुल्क जमा करने निर्धारित अवधि जो है विस्तारित नहीं किया जाएगा, यानी जो चालान का डेट है उसको और बढ़ाया नहीं जाएगा, आपको उसी समय में फॉर्म फिलअप का जो है सारा चीज़ को ले लेना है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट था। और रही बात Model Paper को लेकर, तो जैसे ही आप देखें एक सप्ताह के अंदर आपका फॉर्म फिलअप आ गया तो उसी तरह एक सप्ताह के अंदर आपको Model Paper भी देखने को मिलेगा। तो दिल थाम के रहिएगा, तैयारी अच्छे से कीजिए। 6 फरवरी से आपका board exam स्टार्ट है तो अच्छे से तैयारी करना है और धुआंधार रिजल्ट लाना है, ठीक है। पैटर्न चाहे कुछ भी हो, अगर आप चैप्टर पूरा पढ़े हैं तो आप हर एक चीज़ को आंसर्स को दे सकते हैं। इसलिए आप लोग जो है लापरवाही ना करें, चैप्टर बाय चैप्टर स्टार्ट कर दें। अगर चैप्टर बाय चैप्टर पढ़ना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो आशा करता हूँ दोस्तों आज की ये अपडेट आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो बिल्कुल लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।